नमस्कार दोस्तों, competition Community में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। हम आज चर्चा करेंगे एक ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में जो एग्जाम के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Space Technology इन इंडिया को, भारत में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी को। एग्जाम चाहे कोई भी हो, सिविल सर्विस परीक्षाओं में यहाँ से क्वेश्चन निश्चित तौर पे पूछे जाते हैं। ACF रेंजर का पेपर उठाकर देखिए वर्ष 2016-17 का, तो आपको एनालिसिस करेंगे तो आप पाएंगे कि वर्ष 2016 में 4 से 5 क्वेश्चन और वर्ष 2017 में 6 से 7 क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे गए हैं आउट ऑफ 30 क्वेश्चन। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और रहेगा इसलिए भी क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि इसरो आज विश्व के शीर्ष देशों में शामिल है स्पेस एजेंसी के तौर पर। इसरो का भारत में गौरवशाली इतिहास रहा है और भारत के विकास में एक महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। इसरो से संबंधित कोई भी न्यूज़ अखबार के फ्रंट पेज की सुर्खियां बनती हैं। ये आज हमारे लिए एक राष्ट्रीय महत्व का विषय बन चुका है। इसरो हमेशा या इसरो से संबंधित न्यूज़ या अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी हमेशा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ये याद रखिएगा। चाहे पूर्व में किया गया कोई मिशन मंगलयान की बात करें जिसे पहले ही अटेम्प्ट में सफल होने वाले दुनिया के पहले देश बने, चाहे चंद्रयान 2 की बात करें, G S L V mark 3 की बात करें जिसमें कि अत्याधुनिक क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है, जिसकी मदद से हम जी सैट 11 जैसे भारी सैटेलाइट को लॉन्च करने में भी सक्षम हो चुके हैं। हाल में लॉन्च किया गया कार्टोसैट 3 की मदद से लिया गया ये कार्टोग्राफी देख पा रहे होंगे, जो काफ़ी हाई रिजोल्यूशन है। कार्टोग्राफी का मतलब मानचित्रीकरण, ये समझ रहे हैं आप। तो ये अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट को बताता है। ठीक है, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि इसरो के फाउंडेशन यानी कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की जब नींव पड़ी थी और आज हम जिस तेज़ी से हम इसकी ओर आगे बढ़ रहे हैं, तो ये आप चित्रों में देख पा रहे होंगे। तो हम Space Technology को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, खासकर ACF रेंजर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हम समझते हैं कि इसे हम तीन महत्वपूर्ण सेगमेंट में डिवाइड करेंगे। और पहला सेगमेंट होगा introductive part and foundation building, जिसमें कि प्रमुख जो परिचय वाला पार्ट है, प्रमुख संस्थाएं किस प्रकार स्थापित हुई है और उनका विकास देखेंगे। दूसरे महत्वपूर्ण सेगमेंट में हम देखेंगे कि टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट किस प्रकार हुआ है, ऑर्बिट ऑफ द सैटेलाइट, उपग्रह के की कक्षाएं, उपग्रह के प्रकार, जिसमें कि हम इनसैट और आईआरएस जैसे महत्वपूर्ण सैटेलाइट को देखेंगे और उसके अनुप्रयोग पार्ट को देखेंगे जो आपके ACF syllabus में डायरेक्टली दिया हुआ है, जिसमें कि कृषि है ना एवं जो ग्रामीण क्षेत्रों में उसके अनुप्रयोग किस प्रकार है उसे भी समझेंगे। और यदि आप वानिकी का सिलेबस देखें तो यहाँ पे आईआरएस सीरीज के जो उपग्रह होंगे, भारतीय सुदूर संवेदी या इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट जो होंगे, उसी का अनुप्रयोग वहाँ पे वानिकी में भी दिखेगा आपको। तो वन सर्वेक्षण वाले टॉपिक को उसको रिलेट करेंगे, हालांकि वानिकी वाले में हम उसे पृथक से पढ़ेंगे भी, ठीक है। तो ये अनुप्रयोग समझ जाएंगे तो आपके लिए आंसर करना बहुत आसान हो जाएगा। और उसी में ही हम देखेंगे द लॉन्चिंग व्हीकल टेक्नोलॉजी, प्रक्षेपण यान की प्रौद्योगिकी को भी देखेंगे, क्योंकि ये सब आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और थर्ड महत्वपूर्ण सेगमेंट होगा इसरो के महत्वपूर्ण मिशन, जिसे हम दशक वाइज विभाजित करेंगे, डिकेड वाइज डिवाइड करेंगे।
क्योंकि प्रत्येक दशक में आप देखेंगे बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी आती गई और वो दशक की हीरो है, और वो दशक को लीड करते हुए हम देखते हैं कि अलग-अलग प्रकार की किस प्रकार टेक्नोलॉजी डेवलप होते गई और उसके, उसको हम करंट सिनेरियो के साथ कनेक्ट करेंगे, क्योंकि करंट का पार्ट हमेशा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है। चाहे आदित्य एल वन की बात करें, चंद्रयान थ्री की बात करें या गगनयान जैसे बड़े प्रोजेक्ट की बात करें, इस दशक के अंत तक हम भारत का खुद का स्पेस स्टेशन होगा ये कल्पना कर रहे हैं। तो ये सब करंट सिनेरियो को उसके साथ रिलेट करेंगे। तो भारत में टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किस प्रकार हुआ इसे हम देखते हैं, उसके बाद हम Space Technology की ओर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों, वैसे तो आपको पता होगा कि प्राचीन काल में भारत का जो वैज्ञानिक इतिहास है वो काफ़ी समृद्ध रहा है। चाहे आप आर्यभट्ट की डिस्कवरी जीरो की बात करें, पूरी दुनिया को हमने जीरो दिया। चाहे चरक की बात करें, सुश्रुत की बात करें, बोधायन की बात करें, वराहमिहिर की बात करें, कणाद की बात करें, जैसे महान साइंटिस्ट और भी हैं, तो वो अपनी एक ऐतिहासिक जर्नी है, उनकी अलग एक प्रासंगिकता है, रेलेवेंस है। यहाँ पे हम सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। जैसे ही प्राचीन काल से हम मध्यकाल की ओर आते हैं तो, तो मध्यकाल में जब देखते हैं, जब अंग्रेज आए तो भारत में जो वैज्ञानिक प्रगति का जो पहिया था वो थमसा गया था। और जब हम देखते हैं कि जो मॉडर्न साइंस है, आज का जो साइंस है भारत में, तो उसकी जो प्रारंभिक नींव पड़ी थी 1940 के दशक में पड़ी थी। तो उसे हम समझेंगे, लेकिन हम ये भी समझ लेते हैं कि भारत में टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किस प्रकार हुआ और उसको हम करंट सिनेरियो के साथ किस प्रकार जोड़ेंगे। तो आपने एक महत्वपूर्ण संस्था के बारे में पता होगा, प्लानिंग कमीशन, जो आजकल नीति आयोग बन चुका है। तो उस समय भी प्राइम मिनिस्टर उसके प्रमुख थे और आज भी हैं नीति आयोग के तौर पे। और जब विज्ञान नीतियों को इसके साथ रिलेट करेंगे तो विज्ञान नीति में भी जब देखते हैं तो प्राइम मिनिस्टर ही लीड करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर के जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र हैं विजय राघवन, उनका कहना है कि जो है नई साइंस एंड टेक्नोलॉजी की भी हम पॉलिसी अभी ड्राफ्टिंग कर रहे हैं और हम देखेंगे इसे वो किस प्रकार और कैसे आएगा। तो ये आपका सिलेबस का ही पार्ट है और हम उसे प्रारंभ करते हैं। तो देखिए दोस्तों, भारत में विज्ञान प्रौद्योगिकी का इतिहास यदि आप देखेंगे तो ये विज्ञान प्रौद्योगिकी के इतिहास को हम समझते हैं राष्ट्रीय विज्ञान नीति उन्नीस सौ अंठावन के तहत। जब हम देखते हैं कि जवाहरलाल नेहरू जो हैं प्राइम मिनिस्टर थे और वो दूसरी पंचवर्षीय योजना वो समय था। तो ये पहली हमारी पंचवर्षीय योजना के समय में आया हुआ राष्ट्रीय विज्ञान नीति उन्नीस सौ अंठावन है, जब हमने रिजोल्यूशन लिया था, संकल्प लिया था। उसके बाद देखते हैं दूसरी जो साइंस पॉलिसी आई वो इंदिरा गांधी के समय में आई थी और उस समय वो छठी पंचवर्षीय योजना थी, सिक्स फाइव ईयर प्लान उस समय चल रहा था। थर्ड साइंस पॉलिसी 1993 में आई, उस समय प्राइम मिनिस्टर थे पीवी नरसिम्हा राव और वो समय एट फाइव ईयर प्लान चल रहा था।
साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी 2003 में भी आई। उस समय अटल बिहारी वाजपेयी साहब जो है प्राइम मिनिस्टर थे और 10वीं पंचवर्षीय योजना वो समय था। विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवोन्मेष नीति यानी कि S T I science tech and innovation policy 2013, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे देखेंगे इस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है प्राइम मिनिस्टर थे और ये ट्वेल्थ फाइव ईयर का प्लान का ये समय था। अब यहाँ एक चीज़ आप देख पा रहे होंगे, प्रत्येक 10 वर्षों में ये हो रहा है। इसको अगर छोड़ दें तो, तो ये 10 वर्षों में हो रहा है। तो अभी हम देखते हैं प्रौद्योगिकी विजन 2035 2035, ये एक्चुअली विज़न है दोस्तों, ये पॉलिसी नहीं है, याद रखिएगा। हमारी नई पॉलिसी जो है ड्राफ्ट हो रही है और वो जल्द ही रिलीज़ होने वाली है। ये विज़न क्या था आपको मैं बताऊंगा कि वर्ष 2000 के दशक में एक हम ऐसे लिखा करते थे कि डॉक्टर कलाम, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के सपने 2020, 2020 का विज़न को हमको फॉलो करना है। तो एक विज़न लेके चलते थे कि आज से 20 साल 25 साल को वो फोरकास्ट करते थे, यानी 20 साल 25 साल की स्थिति या टेक्नोलॉजी को इमेजिन कर लेते थे। और वो उस समय में लिख लिया गया जो विज़न है वो वर्ष 2020 में हमने अचीव किया। हालांकि सभी तो अचीव नहीं कर पाए, लेकिन काफ़ी कुछ हमने अचीव किया। वैसे ही हम देखते हैं कि ये जो विज़न है 2035 का प्रौद्योगिकी विज़न 2035, इस समय प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी साहब और इसे 103वीं जो है 103 साइंस कांग्रेस जो अधिवेशन हुआ था, विज्ञान कांग्रेस अधिवेशन हुआ था वर्ष 2016 में इसे लाया गया था। और दोस्तों आपने एक महान साइंटिस्ट का नाम सुना होगा, पोखरण जब हमने प्रयोग किया था तो तीन महान साइंटिस्ट उस समय उसे को काफ़ी ज़्यादा सफल बनाए थे। एक था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, दूसरा चिदम्बरम साहब और तीसरा अनिल काकोडकर। तो डॉक्टर अनिल काकोडकर जो है उनके नेतृत्व में ये विज़न को हम फॉलो कर रहे हैं और ये विज़न जो है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को समर्पित है। तो ये आपके लिए करंट का पार्ट है और ये यहाँ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट कंटेंट है, इसलिए मैं आपको इसको बताया। अब हम चलते हैं Space Technology और Space Technology का उद्गम कैसे हुआ, उसका इससे पूर्व की जो डेवलपमेंट है उसके साथ किस प्रकार कनेक्शन है। चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड में। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि किस प्रकार Space Technology भारत में आई और उसके पूर्व की स्थिति क्या थी। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि वर्ष 1940 का दशक, वर्ष 1940 का दशक जो है भारत में आधुनिक विज्ञान का नींव का समय है। इस समय वर्ष 1942 में the renowned scientist doctor Shanti Swarup Bhatnagar ने पंडित नेहरू की मदद से सीएसआईआर जैसे एक महत्वपूर्ण संस्था का निर्माण कराया, council of scientific and industrial research, ठीक है, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद 1942, ये टाइमलाइन याद रखिएगा। वर्ष 1945 में TIFR Tata institute of fundamental research की स्थापना हुई the renowned scientist doctor Homi Jehangir Bhabha की मदद से, और टाटा ट्रस्ट भी उसमें काफ़ी हेल्प किया था। और यहाँ पे देखते हैं वर्ष 1948 में, 1948 में दोस्तों, यहाँ पे एक महत्वपूर्ण डेवलपमेंट हुआ था, वो था परमाणु ऊर्जा आयोग, एटॉमिक एनर्जी कमीशन। दोस्तों ये याद रखिएगा, ये आयोग है, कमीशन है, है ना। उसके बाद देखते हैं वर्ष उन्नीस सौ चौवन का समय था जब भारत में जो है डीएई बना, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, परमाणु ऊर्जा विभाग। तो ये याद रखिएगा, ये विभाग है और ये आयोग है। तो परमाणु ऊर्जा आयोग, atomic energy commission 1948, but atomic energy department 1954। ये मैं किस लिए बता रहा हूँ, क्योंकि जब आप देखेंगे 1969 की बात करें या 1962 की बात करें, इस समय इनकोस्पार आया था, जिसे हम पढ़ेंगे Indian National Committee for Space Research, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति। और उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में इसरो की स्थापना हुई। तो ये दोनों किसके अंतर्गत हुआ? डीएई के अंतर्गत हुआ, परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत स्थापित हुई थी। तो आप स-, आप कनेक्शन समझ गए। तो ये मैं आपको इसलिए बता रहा था ताकि आप जो महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी है, महत्वपूर्ण डेवलपमेंट है, उसको आपस में कनेक्ट कर पाएँ, ठीक है। तो अब हम देखते हैं भारत में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का उद्गम किस प्रकार हुआ और किस प्रकार इसका डेवलपमेंट हुआ। तो सबसे पहले हम देखते हैं वर्ष उन्नीस सौ बासठ का समय था, नाइनटीन सिक्सटी टू, 1962 का जो समय था, इस समय एक महत्वपूर्ण डेवलपमेंट हुआ, इनकोस्पार। इनकोस्पार का मतलब कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, Indian National Committee for Space Research, ये परमाणु ऊर्जा विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत यहाँ पे स्थापित हुई और इसे लीड कर रहे थे दो महान साइंटिस्ट, डॉक्टर विक्रम साराभाई और डॉक्टर रामनाथन। ठीक है, ये दोनों पद्म विभूषण से अवार्डी हैं, जो भारत का सेकेंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है।
इसके बाद देखते हैं इसी समय T E R L S Thumba equatorial rocket launching station जो है स्थापित हुआ। Thumba is the place in Kerala. ये केरला में एक कोस्टल, एक तटीय जो है क्षेत्र है, यहाँ पे इसकी स्थापना हुई Thumba equatorial rocket launching station. और यहीं से हमने उन्नीस सौ तिरसठ में, 1963 में जो है एक sounding rocket Nike Apache, Nike Apache इसे हमने छोड़ा। ये भारत का पहला अंतरिक्ष में प्रयास था, ये पहला एफर्ट था। उसके बाद देखते हैं 1965 में, 1965 में अगर आप देखें तो यहाँ पे एक संस्था स्थापित हुई एसएसटीसी। एसएसटीसी का मतलब space science and technology centre, ठीक है, अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी केंद्र, ठीक है, तो ये स्थापित हुआ। इसके बाद देखते हैं कि 1969 में वो ऐतिहासिक दिन आ गया, 15 अगस्त, 15 अगस्त 1969 को, जब हम देखते हैं भारत में इसरो की स्थापना हुई। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलोर में है। और ये 1969 में जब इसरो का स्थापना हुआ, अभी भी ये परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत था। यहाँ पे भी स्टार्टिंग हुआ परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत, और यहाँ पे भी देखते हैं परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत ये हुआ। उसके बाद देखते हैं, अच्छा, इसरो से संबंधित और प्रमुख जो है फैक्ट हम देखेंगे। इसके बाद आगे की टाइमलाइन देखते हैं, जब 70 का दशक आया तो वर्ष 1900 अगर अभी इकहत्तर में देखते हैं तो यहाँ पे एस डी एस सी सार, इसका मतलब है, आप इसे पहले समझिए, Sriharikota high altitude range. Sriharikota Andhra Pradesh में है। यहाँ पे हमने एक स-, जो है सेंटर जो है लॉन्चिंग सेंटर स्थापित किया, जिसकी सर्विसेज आज भी हम ले रहे हैं। वो था 1971 में श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज। ये एस डी एस सी वर्ड इसलिए यूज़ किया जाता है कि जो, अ, स्पेस साइंटिस्ट थे सतीश धवन, उनको समर्पित करते हुए Satish Dhawan space centre S D S C SHAR बोलते हैं, ठीक है। कहाँ पे है ये? आपका श्रीहरिकोटा में। ये भी एग्जाम में आ चुका है। उसके बाद देखते हैं 1972, 1972 का समय, जब भारत में जो है दो महत्वपूर्ण विभाग बना। पहला अंतरिक्ष आयोग बना, अंतरिक्ष आयोग स्पेस कमीशन बना, और इसके बाद देखते हैं अंतरिक्ष विभाग बना।
ठीक है, ये जून में बना था, ये सितंबर बना था 1972 में। तो इतना दूर आप समझ पाए क्या? इनकोस्पार बना Indian National Committee for Space Research, है ना, इसको लीड कर रहे थे डॉक्टर विक्रम साराभाई और डॉक्टर रामनाथन। और यहाँ से हमारा अंतरिक्ष के क्षेत्र में हमारा जो अनुसंधान था, ये रिसर्च था, यहाँ से प्रारंभ हुआ ऑफिशियली। उसके बाद देखते हैं इसी समय जो है Thumba equatorial rocket launching station स्थापित हुई। और इसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में हमने अंतरिक्ष में हमारा पहला एफर्ट दिया नाइकी अपाचे के तौर पे, जो एक साउंडिंग रॉकेट था। वर्ष 1965 में हम देखते हैं एस एस टी सी स्थापित हुआ, ठीक है, space science and technology centre, ठीक है, अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी सेंटर, प्रौद्योगिकी केंद्र जो है स्थापित हुआ। और फाइनली वो ऐतिहासिक दिन आया 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन, जब इसरो की स्थापना हुई। और इस समय ये परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत था। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलोर में है, ये याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद हम आगे टाइमलाइन में देखते हैं 1971 में। तो 1971 में एस डी एस सी सार की स्थापना हुई। S D S C word पहले नहीं जुड़ा था, बाद में जुड़ा है डॉक्टर धवन के जाने के बाद। उसके बाद देख, इस समय देखते हैं श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज जो है स्थापित हुई आंध्र प्रदेश में। और उसके बाद 1972 में देखते हैं दो बड़ी जो डेवलपमेंट हुई, वो था कि परमाणु ऊर्जा, अंतरिक्ष आयोग बना और अंतरिक्ष विभाग बना। अब जो है ये विभाग जब बन गया तो इसरो को अब किस में शामिल कर लिया गया? इस अंतरिक्ष विभाग में शामिल कर लिया गया। इतना दूर आपको क्लियर हो गया। इसके बाद हम आगे की टाइमलाइन देखते हैं। तो अब आगे की टाइमलाइन देखने के लिए हम फिर से मैं इसे रेज करता हूं, अगर इसे आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। अब 1972 तक हम पहुंच ही चुके हैं, तो इसके आगे की टाइमलाइन समझते हैं। तो 1972 की टाइमलाइन में हम समझते हैं कि हमने क्या-क्या देखा था। यहाँ पे हमने देखा था अंतरिक्ष विभाग भी बना, अंतरिक्ष विभाग भी बना, स्पेस डिपार्टमेंट भी बना, आयोग भी बना, अंतरिक्ष आयोग भी बना। और इस समय जो है दो महत्वपूर्ण संस्थाएं स्थापित हुई। पहला है I S S C ISRO satellite centre, ठीक है, इसरो उपग्रह केंद्र। ये कहाँ पे स्थापित हुआ? ये तीनों बेंगलुरु में। और यहाँ पे एक एस एस सी भी, सेक भी कहेंगे, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ये अहमदाबाद में स्थापित हुई, ठीक है। तो आप ये 1972 का ये डेवलपमेंट आप समझ पाए कि अंतरिक्ष विभाग, अंतरिक्ष आयोग बना, ये जून में बना, ये सितंबर में बना। ये जून सितंबर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सीक्वेंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखते हैं कि आईसेक अगर आप देखें तो आईसेक जो है, इसरो सैटेलाइट सेंटर जो है ये स्थापित हुई बेंगलुरु में। और सेक बना space application centre Ahmedabad, sorry satellite application centre Ahmedabad में ये स्थापित हुआ।
इतना दूर क्लियर हुआ। अब हम जो है अपने जो है हम थोड़ा ऑर्गेनाइज हो रहे थे, व्यवस्थित हो रहे थे, हम सेंटर को स्थापित कर रहे थे। अब एक्सपेरिमेंट का दौर चालू होता है। तो इस समय हम एक काफ़ी महत्वपूर्ण एक्सपेरिमेंट करते हैं, उसका नाम देते हैं SIGHT, satellite instructional television experiment. I repeat, satellite instructional television experiment. ये हम साइट जो है एक एक्सपेरिमेंट प्रोजेक्ट यहाँ स्टार्ट किए, जो काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट था। और दोस्तों ये वो ऐतिहासिक समय भी था जब उन्नीस अप्रैल, 19 अप्रैल 1975 को भारत अपना इंडिजिनस सैटेलाइट, भारत अपना स्वदेशी उपग्रह आर्यभट्ट को लॉन्च करता है। ठीक है, ये हमारा पहला सैटेलाइट था जो हमारा जो है अंतरिक्ष में हम पहला सैटेलाइट छोड़े आर्यभट्ट के रूप में। ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 19 अप्रैल 1975, 19 अप्रैल 1975। ये समझ गए, ये एक्सपेरिमेंट का दौर था, मैं बता ही रहा था। अब, अ, जो है 1979 में एक और एक्सपेरिमेंट होता है, उसे हम क्या कहते हैं, एस टी ई पी, स्टेप कहते हैं। ठीक है, ये क्या था, satellite telecommunication experimental project, satellite telecommunication experiment project. तो ये भी क्या है, एक्सपेरिमेंट का दौर था। और दोस्तों इसी समय जो है अगर आप देखें तो भास्कर 1 और रोहिणी, ये याद रखें मेल फीमेल ने ना, नाम टाइप से लग रहा है तो आप इसको आपस में कपल जैसे आप रिलेट करके आप रिकॉल कर सकते हैं, भास्कर 1 और रोहिणी। ठीक है, तो ये भी दो महत्वपूर्ण एक्सपेरिमेंटल प्रोजेक्ट थे, क्योंकि मैं बता ही रहा था ये समय जो है एक्सपेरिमेंट का दौर था। तो भास्कर 1 जो है उसे छोड़ा गया और वो तो सफल, अ, सफल हो गया, लेकिन रोहिणी 1 जो है हमारा जो है पहला लॉन्चिंग व्हीकल एस एल वी थ्री था, इसकी मदद से हम इसे छोड़े। ये रोहिणी, अ, जो था वो था एक्सपेरिमेंटल वाला पार्ट। ठीक है, ये जो है एक्सपेरिमेंटल वाला पार्ट था और उसे एस एल वी थ्री की मदद से हमने लॉन्च किया, किंतु ये असफल रहा। लेकिन एस एल वी थ्री को हमने फिर रोहिणी वन, आर एस वन जो है 1980 में एस एल वी थ्री की मदद से आर एस वन यानी रोहिणी 1 को जो है हमने सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में स्थापित हुआ। और दोस्तों ये वही समय था जब भारत का अपना ही क्या था, सैटेलाइट था और अपना ही लॉन्चिंग व्हीकल था। तो याद करिए मैंने बताया था 1963 में साउंडिंग रॉकेट वो हमारा नहीं था, हमने उसे इंपोर्ट किया यूएस से।
लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारा सैटेलाइट है और हमारा ही लॉन्चिंग व्हीकल है। यहाँ पे आर्यभट्ट के केस में क्या देखते हैं, सैटेलाइट अपना है लेकिन लॉन्चिंग व्हीकल क्या है, जो है रशिया का था। तो ये समझ गए। तो यहाँ पे हमारा खुद का था, पूरा हम स्वदेशी हो गए, यानी कि खुद का उपग्रह, सैटेलाइट भी खुद का और लॉन्चिंग व्हीकल भी खुद का। इसके बाद ये डेवलपमेंट चला एस एल वी थ्री, अब एस एल वी से हम देखते हैं ए एस एल वी बना, ऑगमेंटेड सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, उसके बाद पी एस एल वी बना, पोलर सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल, उसके बाद जी एस एल वी बना, जियोसिंक्रोनस लॉन्चिंग व्हीकल। तो वो हम सेकेंड पार्ट में देखेंगे। आज हम जो है संस्थाओं का विकास, स्थापना वगैरह देख रहे हैं। तो यहाँ तक ये टाइमलाइन भी आपको समझ में आ गई, ठीक है। तो 1962 के बाद से लेके 1980 तक मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो जाना चाहिए। मैं तुरंत फास्ट रिवीजन कराता हूँ। 1972 अंतरिक्ष विभाग, फिर आयोग, फिर इसरो जो है सैटेलाइट सेंटर बना, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर बना अहमदाबाद में, ये तीनों जो है बेंगलोर में है। 1975 में जो है हमने एक बहुत बड़ा जो है एक माइलस्टोन अचीव किया, हमने खुद का जो स्वदेशी उपग्रह आर्यभट्ट को लॉन्च किया 19 अप्रैल 1975 को। ये समय जो है एक्सपेरिमेंटल फेज था, हमने प्रयोगात्मक जो है काम करना चालू किया और साइट जैसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट को भी हमने लॉन्च किया। और उसके बाद देखते हैं 1979 में जो है स्टेप जो है ये भी एक्सपेरिमेंट का दौर था, इसको भी हमने टेस्ट किया। भास्कर वन जो है वो सफल था, लेकिन रोहिणी जो है, जो एक्सपेरिमेंट वाला जो पार्ट था एस एल वी थ्री की मदद से हम पहले अटेम्प्ट में एस एल वी थ्री जो है वो फेल हो गया था, बट एस एल वी थ्री की मदद से हमने रोहिणी वन आर एस वन को जो है हमने सफलतापूर्वक जो है ऑर्बिट में सेट कर दिया। और ये समय था जब लॉन्चिंग व्हीकल भी भारत का था और सैटेलाइट भी भारत का था। ये क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, अगर इतना दूर क्लियर हो गया तो इसरो से संबंधित और कुछ प्रमुख संस्थाओं को, तो चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर। तो ये अच्छा, ये आप नोट भी कर लीजिए जो मैं अभी बता रहा था कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जो जनक हैं, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जो जनक हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई को कहा जाता है। और अगर आप देखें 1962 में जो इनकोस्पार की बात कर रहा था मैं, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति इनकोस्पार, ये वही है। 15 अगस्त 1969 को जो देखते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान जो है संगठन है ना, Indian space research organisation ISRO की स्थापना हुई। ये कौन सा विभाग, परमाणु विभाग के अंतर्गत इस समय हुआ था। 1972 में देखते हैं अंतरिक्ष विभाग और अंतरिक्ष आयोग की स्थापना किया, जो अभी टाइमलाइन को आप रिकॉल करिए। और उसके बाद देखते हैं कि पहला साउंडिंग रॉकेट नाइकी अपाचे जो है ये 1963 में जो है हम लॉन्च किए थे। और भारत के पहले प्रक्षेपण यान की शुरुआत एस एल वी थ्री से हुई थी, जो हमने 1979 और 80 में देखा था। 19 अप्रैल 1975 को भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट हम प्रक्षेपण किया, जो स्वदेशी था, इंडिजिनस था। और रोहिणी आर एस वन यानी कि ये जो था 18 जुलाई 1980, 1980 को हम एस एल वी थ्री की मदद से इसे हम सफलतापूर्वक लॉन्च किए। ये क्लियर हो गया। अब देखते हैं आगे कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ों को। तो नेक्स्ट देखते हैं कि विश्व के जो अलग-अलग एजेंसी हैं, स्पेस एजेंसी हैं, जैसे कि हम देखते हैं इसरो को, तो इसरो जो है, इसरो की स्थापना जो है 1969 को हुई थी, 15 अगस्त 1969 को। ये भारत की स्पेस एजेंसी है और विश्व के शीर्ष देशों में शामिल है। वैसे ही हम दूसरे भी हम कंट्री देखते हैं, नासा किसका है? यूएसए का है। रॉस कॉस्मोस या आरएफएससी किसका है? रशिया का स्पेस एजेंसी का नाम है। सीएनएएस या चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये कहाँ का है? ये चाइना का है। और ESA European Union space agency जो है वो ईयू यानी यूरोपियन यूनियन का था। और JAXA Japan aerospace exploration agency जो था ये है, ये जो है वो जापान का है। तो ये they are the tough competitor of India, ये हमारे लिए टफ कॉम्पिटिटर हैं। और हम देखते हैं हम आज किस किस समकक्ष खड़े हैं। हम देखते हैं नासा हो, चाहे Russian agency space agency Roscosmos की बात करें या चाइना स्पेस एजेंसी की बात करें, इनके हम समकक्ष कंधे से कंधे मिला के खड़े हैं और हमारी ओर वो आशा की निगाहों से देख रहे हैं। क्योंकि जब हमने 104 सैटेलाइट एक साथ लॉन्च किया तो पूरी दुनिया दंग रह गई थी। ऐसा करने वाला दुनिया का हम पहला देश हैं। तो ये समझ गए। तो ये वो महत्वपूर्ण नोट्स है आपके लिए। अच्छा दोस्तों, जब इसरो की स्थापना 1969 को हुई तो ये 1969 के समय में आपको अपोलो 11 याद होगा, ये वही समय था जब चंद्रमा पे जो है अपना पहला कदम रख चुका था कौन? अपना यूएसए। तो यूएसए जो है यहाँ पे जो है अपोलो 11 के द्वारा चंद्रमा पे कदम रख चुका था, और जबकि हम अपनी जो है स्पेस एजेंसी स्थापित कर रहे हैं। और तब सोचिए हम कितना पीछे थे, वो चंद्रमा में तब पहुंच चुका था और आज, आज हम पहुंच चुके हैं, ठीक है, या पहुंच ही चुके हैं कहेंगे चंद्रयान 2 की मदद से, या चंद्रयान 3 में तो पहुंच ही जाएंगे। तो ये आप समझ रहे हैं तो कितना ह्यूज गैप था, उसके बावजूद आज इसरो का डेवलपमेंट जो है वास्तव में हिस्टोरिक है। इस ऐतिहासिक जर्नी को जितनी तारीफ करें आप कर सकते हैं। तो ये समझ गए आप। और जैसे हम देखते हैं कि अपना रशिया की बात करें तो रशिया जो है 1955 के समय में स्पुतनिक 1 जो है पहला सैटेलाइट छोड़ चुका था। तो ये पहले से स्टार्ट हो चुके थे और ये काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे, लेकिन आज इसरो जो है इनके साथ खड़ा है, बिल्कुल भी इनसे नीचे नहीं है। तो ये याद रखिएगा। अब चलते हैं आगे नेक्स्ट स्लाइड की ओर। ये जो भारत के वो महान साइंटिस्ट हैं जिनके नेतृत्व में इसरो की वो ऐतिहासिक जर्नी रही है। दोस्तों ये आपके एग्जाम के लिहाज से महत्वपूर्ण है, तो इसे देखते हैं।
डॉक्टर विक्रम साराभाई ये कौन है? भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक, ठीक है, यानी father of space technology in India, ठीक है। ये 1963 से 1972 तक थे, ठीक है, आप देख पा रहे होंगे लास्ट वो इमेज। उसके बाद देखते हैं एम जी के मेनन 1972 से ये सितंबर जो है 1972 तक ही रहे थे, कम समय तक थे। और उसके बाद देखते हैं सतीश धवन, ये भी काफ़ी रिनाउंड साइंटिस्ट रहे हैं, तो 1972 से 1984, ठीक है, तो सतीश धवन साहब ये हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये सबसे लंबे समय तक रहने वाले इसरो चेयरमैन हैं, ये याद रखिएगा। प्रोफेसर यू आर राव, ये भी काफ़ी बड़ी हस्ती हैं, उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ चौरानवे तक ये रहे हैं। आप इमेज देख पा रहे होंगे राव साहब यहाँ पे हैं। के कस्तूरी रंगन साहब ये उन्नीस सौ चौरानवे से 2003 तक रहे हैं। और जी माधवन नायर 2003 से 2009 के समय में ये इसरो चेयरमैन थे। इस समय चंद्रयान वन हुआ था, लॉन्च हुआ था 2008 में। डॉक्टर राधाकृष्णन वर्ष 2009 में से लेकर 2014 तक थे और इस समय काफ़ी महत्वपूर्ण project M O M Mars orbital mission इनके नेतृत्व में सफल हुआ था। शैलेंद्र नायक साहब जो हैं ये इंटरिम चेयरमैन थे, तो कई बार आ, इसमें इसलिए इसमें आ, इमेज में इसरो की साइड से लिया गया चित्र है, इसमें इसलिए नहीं दिया गया है। तो ये शैलेंद्र नायक साहब जो है ये भी एक बड़े साइंटिस्ट हैं, तो वो इंटरिम चेयरमैन थे, अंतरिम चेयरमैन थे कुछ समय के लिए, सबसे कम 11 दिन तक समय थे, याद रखिएगा। और सतीश धवन साहब सबसे लंबे समय तक थे। ए एस किरण कुमार अगर आप देखते हैं तो वो जो थे 2015 से 2018 तक, और उसके बाद देखते हैं डॉक्टर के सिवन जो हैं वो अभी वर्तमान में इसरो के चेयरमैन हैं। 15 जनवरी 2018 अठारह से वर्तमान तक ही अभी जो है सिवन साहब की जो है सर्विसेज मिल रही है। वो भी काफ़ी महान साइंटिस्ट हैं और उनकी नेतृत्व क्षमता भी शानदार है। तो अगर आप देखें one two three four five six seven eight nine और टेन, लेकिन कई बार क्या होता है ऑप्शन में अगर आप इंटरिम चेयरमैन को शामिल नहीं भी करते हैं, अगर नहीं शामिल करेंगे तो नौवें चेयरमैन होंगे सिवन साहब, और अगर इंटरिम चेयरमैन को शामिल करेंगे तो इसरो के दसरे दसवें चेयरमैन होंगे, ये याद रखिएगा। ये समझ गए? तो ये आपके लिए एक महत्वपूर्ण नोट्स था। उसके बाद चलते हैं इसरो की संरचना। ये आपके लिए बहुत ही आसान है दोस्तों, अगर इसको आप समझ पाएंगे तो। ये कुल मिला के इसरो के जो सेंटर्स हैं उसकी बात करता है। तो इसरो के जो महत्वपूर्ण सेंटर की बात करें तो यदि आप देखेंगे तो टॉप पे कौन है? प्राइम मिनिस्टर है, और उनके अंतर्गत क्या आता है? डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, यानी कि अंतरिक्ष विभाग आता है। और इसके साइड में ये कौन है? स्पेस कमीशन, जो पॉलिसी मेकर हैं, नीति निर्माता हैं। और यहाँ पे फिर स्टार्ट होता है इसरो।
इसरो किसके अंतर्गत है? डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस, परमाणु ऊर्जा जो है अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत। और यहाँ पे दो बहुत महत्वपूर्ण जो है चीज़ें देख पा रहे होंगे। ये है इसरो की वो व्यावसायिक इकाई, कॉमर्शियल यूनिट। तो एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन के बारे में अब तक आपने सुना था, जिसकी स्थापना 1992 में हुई थी, जो इसरो का व्यवसायीकरण यानी इसरो जो है जो है कॉमर्शियलाइजेशन, यानी उससे ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च करे जिससे कि हमको फ़ायदा हो, हमको इकोनॉमिकली फ़ायदा हो, पैसे हमारे पास आए। तो हमने क्या, हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, लॉन्च करने के बदले हमको वो पैसा पे करते हैं, तो कुल मिला के इंडिया में पैसा आ रहा है। तो ये कॉमर्शियल चीज़ें जो हैं ये देखती हैं एंट्रिक्स कॉर्पोरेशन। इसके अलावा ये इसके साथ जो है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और स्पेस कमीशन के साथ डायरेक्टली बॉन्डेड रहती है, और जो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट आते हैं तो फंडिंग के लिए भी यहाँ पे इस डिपार्टमेंट ऑफ इसरो जो है फंडिंग करती है, तो उसमें इनका एक रोल होता है। अब देखते हैं कि यहाँ पे एनएसआईएल एक महत्वपूर्ण जो है फैक्ट है और एग्जाम के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है। वर्ष 2018 में ये इसरो की जो है सेकंड कमर्शियल यूनिट स्थापित हुई, दूसरी व्यावसायिक इकाई स्थापित हुई। और आपको बताऊं, और मैं क्वेश्चन भी आपको करूंगा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि श्रीहरिकोटा, याद है ना S D S C SAR, Satish Dhawan space centre Sriharikota में है, क्या है? श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज, जहां से हम क्या करते हैं, हम जो है जो स्पेस में सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं, यानी सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर है। तो श्रीहरिकोटा के बाद भारत में ऐसा कौन सा स्थान है जहां पे इसरो का सेकंड लॉन्चिंग सेंटर बनेगा? क्या मुझे बता सकते हैं आप? गेस करिए। जी हाँ दोस्तों, ये सेंटर है थूथुकुडी, जिसे हम तूतीकोरिन भी कहते हैं। तो ये वो नई जगह चिन्हित किया गया है इसरो के द्वारा जहां पे इसरो का सेकंड जो है लॉन्चिंग सेंटर बनेगा, और वो डेडिकेटेड होगा एसएसएलवी के लिए, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल। तो ये पूरा प्रोजेक्ट कौन देखेगा? NSIL, new space India limited. New space का मतलब स्पेस का वो एरिया जो अभी तक अनटच्ड है और असीम संभावनाओं से भरा हुआ है। तो वो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड जो है एसएसएलवी प्रोजेक्ट के तहत जो है छोटे-छोटे नैनो सैटेलाइट को वो लॉन्च करेगा। और हम देखते हैं कि इससे, इससे क्या है, इसरो को काफ़ी कॉमर्शियलाइज जो है बेनिफिट होगा, काफ़ी वाणिज्यिक फ़ायदा होगा, बहुत हमको पैसे मिलेंगे, क्योंकि 104 सैटेलाइट वाली टेक्नोलॉजी दुनिया के किसी देश के पास नहीं है।
तो आज हम जो है दूसरे देश क्या करते हैं, आउटसोर्स करते हैं, वो हमको हम जो है हमको देते हैं कि हमारा सैटेलाइट लॉन्च कर दो, हम उनसे पैसे लेते हैं। तो ये इसरो का कॉमर्शियल एंगल पे एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट है। और अभी जो है अगर जब निर्मला सीतारमन का जो 20 लाख करोड़ का जो पैकेज अगर आपका वो स्टेटमेंट अगर आप सुनते होंगे तो स्पेस क्षेत्र को अब जो है प्राइवेट सेक्टर के लिए भी ओपन कर दिया गया है ताकि कंपटीशन बढ़े और ज़्यादा अच्छा जो है यहाँ पे आ, जो है इन्वेस्टमेंट बढ़े, ज़्यादा जो है और तेज़ी से हम इसरो को आगे लेकर जाएंगे। तो ये पॉलिसी मेकर का डिसीजन था और इसरो जो है उसका जो है यानी स्पेस का एक क्षेत्र जो है हम जो है ओपन कर दिए हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए, जिससे कि ज़्यादा ज़्यादा हम जो है इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट या इक्विपमेंट डेवलपमेंट या वो ज़्यादा रिसर्च एंड या आर एन डी हो सके। ठीक है, तो ये समझ गए। अब देखो एग्जाम में पूछा क्या जाता है। एग्जाम में दोस्तों यही वो महत्वपूर्ण सेंटर्स हैं कि इसका फुल फॉर्म क्या है, इससे संबंधित प्रमुख जो है जो इनका सेंटर कहाँ है, ये पूछा जाता है। जैसे U R Rao space centre, U R Rao space centre पूछ दिया। स्पेस एप्लीकेशन सेंटर मैंने पूछ बताया था कहाँ पे है, अहमदाबाद पे है। ठीक है, ये हमेशा पूछा जाता है। आई I R S और एन आर एस सी। ठीक है, तो दोस्तों ये आपके लिए एक अध्ययन का विषय है कि कुछ महत्वपूर्ण ऐसे संस्थाएं हैं और उनका जो है यहाँ पे उल्लेख किया गया है। और दोस्तों आप सभी के लिए मेरी तरफ से एक गिफ्ट है कि आप पीडीएफ लिंक में जाएं और इसे डाउनलोड करें और आपके लिए एक शानदार जो है ये इमेज जो है वहाँ पे आपको यहाँ पे अपलोड कर दी गई है। आप इसे डाउनलोड करें और डाउनलोड करके देखें किनको देखना है, ये जो सेंटर्स हैं ये महत्वपूर्ण सेंटर्स हैं। तो ये जो बड़े-बड़े नाम हैं ना, एटलीस्ट इनको ही आपको याद रखना है, क्योंकि आप बहुत सारा देख पा रहे होंगे। तो जैसे आप इसमें देखेंगे, इसमें दोस्तों देखेंगे तो दे, देखिए जो हम बात कर रहे थे एनआरएससी है ना, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर, ये कहाँ पे, हैदराबाद में है। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग रहता है क्योंकि इसी से सिमिलर नाम मैच खाता है देहरादून का। तो देहरादून का क्या है, आईआईआरएस, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान, Indian Institute of Remote Sensing है। ठीक है, तो ये देहरादून में है। और यहाँ पे क्या है, ये नेशनल पार्ट है, नेशनल रिमोट सेंसिंग पार्ट है। क्या ये देख पा रहे हैं आप? लिंक डाउनलोड कर लीजिए और आसानी से आप उसके बाद देख पाएंगे। उसके बाद देखते हैं कि बेंगलुरु में जितने भी सेंटर्स हैं, जिसमें हमने बात किया अंतरिक्ष आयोग, अंतरिक्ष विभाग, इसरो का हेडक्वार्टर है ना, U R Rao space centre U R S C की बात कर रहे थे, एंट्रिक्स कॉरपोरेशन, और यहाँ पे हम क्या और कर देंगे, एन एस I L को भी जो है जोड़ देंगे। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, उसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पे है, यहाँ पे है आपका बेंगलोर पे। दोस्तों ये इसरो की साइट से लिया गया है, मैंने ट्रांसलेट करके आपके समक्ष इसे प्रस्तुत किया है।
अब देखते हैं कि कुछ और जो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं तो उसमें अहमदाबाद में देखते हैं, अहमदाबाद में क्या है, स्पेस सैटेलाइट एप्लीकेशन सेंटर है ना, पीआरएल, पीआरएल जो है फिजिकल रिसर्च लैब जो है, यहाँ पे वो महान साइंटिस्ट काम किया करते थे जिनका नाम है विक्रम साराभाई, जो है वो बेसिकली गुजरात से बेस्ड हैं और ये अहमदाबाद आप देख ही रहे हैं, तो यहाँ पे ही वो काम कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद कुछ जैसे श्रीहरिकोटा हम देखते हैं, Satish Dhawan space centre, S D S C SAR की बात करें यहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद रीजनल सेंटर है, नॉर्थ ईस्ट में देखते हैं आप, नॉर्थ वाला पार्ट में देखते हैं, साउथ वाला पार्ट में देखते हैं, तो ये हमारे रीजनल सेंटर भी हैं। ये समझ गए आप। तो ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ होमवर्क के लिए, और ये महत्वपूर्ण जो संस्थाएं हैं आप फॉलो करिएगा इसको, इसी के बेस पे जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप पेपर उठा के देखें तो यही महत्वपूर्ण संस्थाएं आपको पूछी गई हैं। तो ये एक नॉलेज का पार्ट है। तो दोस्तों इस प्रकार आज आपने देखा कि ये जो महत्वपूर्ण स्पेस से संबंधित कुछ फाउंडेशन वाला पार्ट और फाउंडेशन वाले पार्ट से निश्चित तौर पे क्वेश्चन बनते हैं, वो आप इंडिया का मैप देखें उससे बहुत अच्छी तरीके से जो है आप स्टडी करिएगा। अब हम बात करेंगे इसके सेकंड पार्ट में, जिसे हम बात करते हैं, जिसे हम बात करेंगे, मैंने कहा था द टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, ये हमारा सेकंड पार्ट होगा। और थर्ड पार्ट होगा कि हमारा क्या महत्वपूर्ण पार्ट है, महत्वपूर्ण मिशन, उसको हम करंट सिनेरियो के साथ जोड़ेंगे। तो टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में आप अगर पढ़ना चाहें तो ये चार चीज़ें ज़रूर आप पढ़ें। पहला, orbit of the satellite, orbit of the satellite, उपग्रह की कक्षाएं, वहां से भी प्रश्न पूछा है, ठीक है, कि आप ये जो पेपर उठाकर देखेंगे यहाँ से क्वेश्चन पूछा है कि किस हाइट पे कौन सा जो कक्षा या ऑर्बिट होता है, ये पूछा है। उसके बाद इसी के एप्लीकेशन पे बेस आधारित की जो सैटेलाइट है उसे हम देखेंगे, यानी टाइप्स ऑफ सैटेलाइट देखेंगे कि कौन सा ऑर्बिट में कौन सा सैटेलाइट यूज़ किया जाता है और उसका टाइप क्या है, वो इनसेट है यानी इंफॉर्मेशन सैटेलाइट है, या आईआरएस है, इंडियन रिमोट सेंसिंग वाला है, या अभी तो बहुत सारे सैटेलाइट बन चुके हैं, कार्टोसेट, रिसोर्सेट, ऐसे बहुत सारे हम बन चुके हैं, एडूसेट वगैरह। तो ये टाइप्स ऑफ सैटेलाइट वगैरह हम देखेंगे। और उसके बाद देखते हैं the technology development of India, जो मेजर जो है एस एल वी थ्री से लेकर G S L V mark three तक, और हम जो है आज की जो, आ, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जिसमें यूज़ कर पा रहे हैं, क्रायोजेनिक आदि जो टेक्नोलॉजी है, ये चीज़ों का समावेश करें तो आपका सेकंड पार्ट भी कवर होता है। और वहाँ सभी से प्रश्न पूछे गए हैं। क्रायोजेनिक के बारे में क्वेश्चन आ चुका है, ये टेक्नोलॉजी कौन सा लॉन्चिंग व्हीकल है उसके बारे में पूछा जा चुका है, कौन सा सैटेलाइट क्या है ये पूछा जा चुका है, आपका स्पेस जो ऑर्बिटल है जो है वो पूछा जा चुका है, कौन सी हाइट पे कौन सा ऑर्बिट होता है, है ना, सेट किया जाता है, ये आपको पूछा जा चुका है, ठीक है। महत्वपूर्ण मिशन भी पूछे जा चुके हैं, बट ये सब चीज़ें हम ये सेकंड क्लास और ये थर्ड वाली क्लास में कंप्लीट करेंगे दोस्तों। I hope आप ये इतनी सारी चीज़ें समझ पाए होंगे। अब हम देखते हैं दोस्तों आज जो टॉपिक हमने पढ़ा इससे संबंधित कौन से ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दोस्तों हमने क्वेश्चन का वो सेट लिया है जो आपके एग्जाम के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले अगर देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान स्थित है, Indian Institute of Remote Sensing is located at Bengaluru, Ahmedabad, Hyderabad या देहरादून। दोस्तों ये क्वेश्चन अगर आप मैप उठा के देखेंगे तो बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे, लेकिन अक्सर ये कंफ्यूजिंग इसलिए होता है क्योंकि एग्जाम हॉल में जब देखते हैं तो यहाँ से इसी से संबंधित दो महत्वपूर्ण क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। और सुदूर संवेदी यानी कि रिमोट सेंसिंग से संबंधित दो महत्वपूर्ण संस्थान हैं, इंडियन इंस्टीट्यूट रिमोट सेंसिंग, ठीक है, और दूसरा है NRSC national remote sensing centre. ये दोनों चीज़ें अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है क्योंकि दोनों में रिमोट सेंसिंग वर्ड यूज़ किया जाता है और दोनों में सुदूर संवेदी होता है और अक्सर हम एग्जाम हॉल में इसे कंफ्यूज होते हैं। तो मैं आपको तरीका बताता हूँ, आज के बाद कभी आप इसको मिस्टेक नहीं करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, इंडियन का मतलब क्या होता है? भारतीय होता है, और नेशनल का मतलब क्या होता है? राष्ट्रीय होता है, ये याद रखिए, ठीक। तो इंग्लिश मीडियम वालों के लिए दिक्कत तो है ही नहीं। तो मैं आपको जो ट्रिक बता रहा था वो ये है, आप नेशनल हाईवे में जा रहे हैं, माने एनएच में जा रहे हैं, पुलिस आपको पकड़ ली और आपको आईडी मांगी, ठीक। तो नेशनल वर्ड से स्टार्ट हो रहा है, उसका हेडक्वार्टर या उसका सेंटर कहाँ होगा? हैदराबाद है। और यहाँ आई से स्टार्ट होगा, इंडियन वर्ड से स्टार्ट होगा, Indian Institute of Remote Sensing अगर होगा तो उसको हम देहरादून टिक करना है। तो ये समझिए इसमें क्या लिखा है, Indian Institute of Remote Sensing, ये समझ गए। तो यहाँ पे आप इसका सही आंसर क्या होगा? आईडी, यानी कि Indian Institute of Remote Sensing Dehradun. ये पहला क्लियर हो गया आपको। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है जो स्थित है। ISRO master control facility at Hassan located at, तो इसमें देखेंगे आप आंध्र प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा, कर्नाटका। दोस्तों हासन ये क्या है, बेसिकली कर्नाटका में बेस्ड है, तो इसका आंसर डी है। उसके बाद देखिए match the following and choose the correct answer. तो इसमें क्या है, सुमेलित करें और सही आंसर पूछा है। तो इसरो, इसरो कहाँ स्थित है? बेंगलुरु। तो पेरिस में तिरुवनंतपुरम लिखा है तो ये गलत है। NSIL new space, new space India limited मैंने बताया था, वो भी उसका जो है सेंटर कहाँ है? बेंगलुरु में है, तो सेकंड भी गलत हो गया आपका। PRL physical research lab भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला, ये जो है अहमदाबाद में है दोस्तों, ये सही आंसर है इसका। और लास्ट भी देख देते हैं, एसएसी यानी स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, ठीक है, अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, दोस्तों ये भी अहमदाबाद में है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है? सी हो, हो गया। उसके बाद देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन, इसरो की स्थापना कब हुई? When was the ISRO establish? Very easy question. इसमें अगर आपको दिखा होगा कि 1954, 1958, 1962, 1969 जैसे आप दिख रहा है, तो इसमें अगर लिखा होगा 1962 और 1969, तो अक्सर इसमें कन्फ्यूज़न होता है। इससे पूर्व में ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों यदि आप इसरो की ऑफिशियल साइट में जाएंगे तो 1969 आपको मिलेगा, तो हमको 1969 ही टिक करना है। ऑल्दो मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन विलोपित किया गया था क्योंकि 1962 का ऑप्शन आपको दिया गया था, आ, विगत वर्ष के ACF पेपर में, तो उसमें क्या है, कुछ जो चार ऑप्शन थे, चारों के चारों उसमें क्या है, तीन सही थे और उसमें 1962 वाला भी था, तो वो भी उसमें था। तो अगर हम, हमको पता है वहाँ इनकोस्पार की स्थापना हुई थी, Indian National Committee for Space Research, है ना, तो जो है, आ, वो जो है 1962 है उसकी जर्नी स्टार्ट हुई थी, बट एक्चुअल जो फाउंडेशन रखा गया था 15 अगस्त 1969 में, आ, रखा गया था, इसलिए इसका आंसर क्या है, डी। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। देखिए निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, which is not correctly matched. पहला अगर आप देखते हैं तो अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर, अभी हमने देखा था SSC Ahmedabad, it is correctly matched, ठीक है। उसके बाद देखते हैं राष्ट्रीय सुदूर संवेदी केंद्र यानी कि national remote sensing centre, match कर लीजिए। मैं ट्रिक बताया था एन और एच, नेशनल वर्ड मतलब क्या है, राष्ट्रीय, और एच स्टैंड फॉर हैदराबाद, तो ये भी आपका सही हो गया। अब मेरे ख्याल से कभी मिस्टेक नहीं करेंगे इसको। उसके बाद देखते हैं आप जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन उपग्रह केंद्र श्रीहरिकोटा में है, तो इसे हम देखते हैं। देखिए इसको आप क्या करें, यहाँ तक ऐसा क्लोज कर रहे हैं तो आपको क्या समझ आ रहा है, ये तो इसरो है। तो आईसेक एक संस्था है, आपको, अ, जो है एक सेंटर है, आपको दिखेगा, आप मैप में भी देखेंगे तो, तो आईसेक, ठीक है, ISRO, ISRO satellite centre, ISRO satellite centre, ठीक है। तो ये क्या है आपका आईसेक, ये कहाँ पे है, ये है दोस्तों बेंगलुरु में। ये क्या है, बेंगलुरु में, ठीक है। तो ये आपका, ये भी क्या है आपका, क्या हो गया, गलत हो गया ये, और बाकी ऊपर जो है वो क्या था, वो सही था। अब Vikram Sarabhai space centre VSSC, आप देख पा रहे होंगे विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ये कहाँ पे है, ये तो आपका, आ, दैट, आ, तिरुवनंतपुरम में या त्रिवेंद्रम भी इसे कहते हैं। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो की स्थापना के समय किसके अंतर्गत था? मैंने आपको बताया था वो 1948 क्या था, पहले कमीशन बना, यानी कि एटॉमिक एनर्जी कमीशन बना था, और 1954 में क्या बना था, ये आपका डिपार्टमेंट बना था डीएई, Department of atomic energy, ये समझ गए। तो यहाँ पे देखते हैं किसके अंतर्गत था, तो यहाँ पे ये था परमाणु ऊर्जा विभाग के अंतर्गत, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी इसके अंतर्गत था। और ये आपको बता ही दिया, ये क्या है, 1948 में आया था, ये 1954 में आया, आया था एटॉमिक एनर्जी डिपार्टमेंट। और आप डिफेंस, ये डीआरडीओ तो 1958 में आया था, ठीक है, और डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस अलग बात है। डीआरडीओ की स्थापना इसके अंतर्गत हम जब, अ, जो है, हालांकि आप में देखेंगे आपके ACF syllabus में उसमें डायरेक्टली कहीं ऐसा लिखा नहीं है रक्षा प्रौद्योगिकी का, डिफेंस टेक्नोलॉजी का, लेकिन आप नीचे देखेंगे the technology development of India लिखा है, भारत में प्रौद्योगिकी का विकास लिखा है, तो उसके अंतर्गत हम इसे शामिल कर भी सकते हैं। तो कुछ बेसिक चीज़ें हम डिफेंस की भी देखेंगे जब, अ, टेक्नोलॉजी का लास्ट फेस हम पहुंचेंगे तो। अच्छा, ये भी देख लीजिए C S I R, C S I R क्या है? सी एस आई आर में बताया था 1942 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है, ये क्लियर हो गया। द सेवेंथ क्वेश्चन ही, भारत का प्रथम उपग्रह कौन सा था? ठीक है, the first satellite, which was the first satellite of India. आपको पता है नाइकी अपाचे क्या था, एक साउंडिंग रॉकेट था जिसे हम इंपोर्ट करके लाए थे। भास्कर एक्सपेरिमेंटल था। आर्यभट्ट 19th अप्रैल 1975, द हिस्टोरिक डे जब हमने अपना पहला इंडिजिनस सैटेलाइट जो है स्पेस में छोड़ा था, आर्यभट्ट, ये समझ गए। और रोहिणी पता है, यहाँ से रोहिणी से हमने, रोहिणी से क्या कनेक्शन है, रोहिणी आर एस वन हमने पहला ऐसा सैटेलाइट छोड़ा जो खुद का भी था, स्वदेशी भी था और खुद का ही लॉन्चिंग व्हीकल था, है ना। तो रोहिणी आर एस वन से। उसके बाद देखते हैं श्रीहरिकोटा के बाद इसरो का अगला लॉन्चिंग सेंटर कहाँ स्थापित होगा, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था, द प्लेस कहाँ पे है वो, आपके लिए वो नाम थोड़ा डिफिकल्ट होगा, थूथुकुडी, द तूतीकोरिन, ठीक है, उसी का नाम है। तो वो वहाँ पे वो स्थापित होगा और the C answer is correct, ठीक है। तूतीकोरिन या थूथुकुडी भी आपको ऑप्शन में दिखेगा, ठीक है, ये समझ लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगर आप देखेंगे the commercial unit of ISRO, ये बताइए, ये बहुत आसान क्वेश्चन है। कॉमर्शियल यूनिट आप अब तक जितने भी सोर्सेज किताबों में आपको क्या दिखेगा, आपको एंट्रिक्स दिखेगा अकेला। 2018 में, नाइन, 2018 में न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड की स्थापना हुई, एन एस आई एल, ठीक है। और एंट्रिक्स कॉरपोरेशन तो 1992 में स्थापित हुआ था, ठीक है। तो ये समझ गए, तो ये भी है और ये भी है, इसका मतलब the C is the correct answer. उसके बाद देखते हैं डी जो है सही सुमेलित हैं, विच इज करेक्टली मैच्ड। ये दोस्तों आपके लिए फिर से वही चैलेंज आ रहा है, ठीक है। देखिए विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर बेंगलुरु, ठीक है, ये रिपीट इसलिए भी हो रहा है बार बार क्योंकि जो एग्जाम में पूछा गया एग्जैक्टली हम वही क्वेश्चंस को यहाँ पे ले रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है इसीलिए पूछा गया था। तो Vikram Sarabhai space centre V S S C।
ये कहाँ पे है ये आप बता सकते हैं? ये करेक्टली मैच नहीं है। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ है? तिरुवनंतपुरम में है। ये समझ गए। और उसके बाद देखते हैं you are Rao satellite centre, दोस्तों ये सही आंसर है, बेंगलुरु में ये स्थित है। उसके बाद देखिए वापस से राष्ट्रीय सुदूर संवेदी सेंटर और भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान, वही एनआरएससी और आई आईआईआरएस वाला खेल। तो मैंने क्या बताया था, क्या बताया था? एनएच में जा रहे हैं आप, पुलिस आपको पकड़ ली और आपको आईडी मांगा, तो नेशनल वर्ड से स्टार्ट है तो हैदराबाद होना चाहिए, तो नेशनल से स्टार्ट है बट यहाँ तो देहरादून है, एनआरएससी है देहरादून है, तो एन मिसमैच कर रहा है, यहाँ पे एन के बाद एच होना चाहिए यानी कि हैदराबाद होना चाहिए एनआरएससी का, और यहाँ पे आईआईआरएस लिखा है तो उसके बाद डी वर्ड आ रहा है, तो आईआईआरएस के बाद क्या होना चाहिए? देहरादून होना चाहिए। तो ये दोनों ही क्या है, मैच नहीं है। तो एनआरएससी का क्या हो जाएगा? हैदराबाद, और आईआईआरएस का क्या हो जाएगा? देहरादून हो जाएगा। ये क्लियर हो गया। तो इसका मतलब ये बी इसका राइट आंसर है। दोस्तों आज आपने एक बेसिक टॉपिक देखा और इससे संबंधित आपने कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखा जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। आप हमसे जुड़ना चाहते हैं और एक अच्छे आ, स्तर का प्रिपरेशन करना चाहते हैं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करें, तो आप competition community डॉट कॉम पर विजिट करिए, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। और हमारे मोबाइल कोर्स को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो आप निश्चित तौर पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन आर ओपन। और अगर आप कुछ और डेमो क्लासेस भी अगर आप देखना चाहते हैं तो बिना समय गंवाए आप अपना प्रिपरेशन तो स्टार्ट कर दीजिए। और अभी जो है अभी क्रम से कुछ और डेमो क्लासेस भी आने वाले हैं, आप उसका निश्चित तौर पे आनंद उठाइए। मैं आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपना प्रिपरेशन ऐसा करें कि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर आप कर पाएँ, यानी कि एग्ज़ाम स्पेसिफिक अप्रोच होना चाहिए। यहाँ पे हमको बहुत सारा नॉलेज इकट्ठा ना करके एग्ज़ाम स्पेसिफिक आप स्मार्ट वर्क करिए ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बन सके। क्योंकि यदि हम इसी टॉपिक को लें तो ये टॉपिक अपने आप में काफ़ी वास्ट हो सकता है, लेकिन हमने एग्ज़ाम स्पेसिफिक देखा और कम समय में काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट डेटा के साथ आज की कंप्लीट क्लास हमने किया। आप सभी को thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।